तो दोस्तों आज है गोवर्धन और हम बनाने जा रहे हैं गोवर्धन पे बनने वाली अन्नकूट की स्पेशल भंडारे वाली सब्जी, जो मिक्स वेज होती है ना वो। और इसमें वो तरीका बताऊंगा, वो सीक्रेट बताऊंगा जिससे आपकी सब्जी जो है हंड्रेड परसेंट हलवाई जैसी बनेगी, बिल्कुल वही स्वाद आएगा। क्योंकि इसको जो बनाने का तरीका, इसको पकाने का तरीका और मेन होते हैं इसमें पड़ने वाले मसाले, उन सब का सीक्रेट मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप इसकी सही recipe जानना चाहते हैं और यूट्यूब पे इसकी वीडियो ढूंढ रहे हैं तो किसी और की वीडियो देखने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसमें आपका केवल टाइम वेस्ट होगा। मैं सबकी वीडियो देख के चेक कर चुका हूँ, इतना एग्जैक्ट तरीका किसी ने नहीं बताया है। सबकी सब्जी नॉर्मल बनेगी, लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो ये हंड्रेड परसेंट भंडारे जैसी बनेगी और आपकी जो डाइट है ना इसे खा के बढ़ जाएगी। आप बस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं।
तो क्या बना रहे हो आज?
आज फिर मैं वही bhandare ki sabji बना रहा हूँ जैसा आपने बोला था, तो इसीलिए हलवाई जैसी।
अरे वाह,
चलो सबको दिखाते हैं कि इसके सीक्रेट्स क्या होते हैं।
ठीक है, आज हम सीखेंगे bhandare ki sabji, वो भी तुषार के थ्रू, क्योंकि वो बिल्कुल हलवाई जैसा ही बनाएंगे और सारे सीक्रेट्स के साथ होंगे, तो वीडियो में बने रहें। चलिए शुरू करते हैं।
आ जाइए। तो ये देखिए, यहाँ मैंने कढ़ाई में ले लिया है सरसों का तेल और इसको मैं पकाऊंगा अच्छे से। सरसों के तेल में जब भी सब्जी बनाएं आप पहले उसको अच्छे से पका लें। धुआं उठने लग जाए तो गैस को सिम कर दें और चाहें तो गैस को बंद भी कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने गैस को बंद कर दिया है ताकि मेरे मसाले जो हैं वो जले नहीं। और एक चम्मच मैंने ले लिया जीरा, इसको रोस्ट करेंगे अच्छे से। जीरा काला नहीं होना चाहिए, अच्छे से फ्राई हो जाए। और यहाँ मैं डालूंगा इसमें अदरक का और हरी मिर्च का पेस्ट। आप चाहें तो छोटा-छोटा कट करके भी डाल सकते हैं, कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, लेकिन अदरक कम से कम पौन इंची और एक इंची का होना चाहिए अगर आप सब्जी पाँच लोगों के लिए बना रहे हैं तो। अदरक इसमें थोड़ा ज़्यादा पड़ता है और थोड़ी सी हरी मिर्च का जो पेस्ट है ना वो भी ज़्यादा पड़ता है। ये इसका पहला सीक्रेट है, इसको बिल्कुल भी स्किप ना करें। और यहाँ मैं लगा रहा हूँ इसमें थोड़ी सी देगी मिर्च, लगभग एक चम्मच। देगी मिर्च और कश्मीरी मिर्च में से कोई सी भी लगा सकते हैं, बस कश्मीरी मिर्च से जो है कलर आता है और देगी मिर्च से क्या है कलर भी आता है और मसालेपन का, मसाले का तीखापन भी आता है। थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लेंगे और एक चम्मच डालेंगे हम इसमें हल्दी। हल्दी भी इसमें थोड़ी ज़्यादा पड़ती है क्वांटिटी में। गैस मैंने अभी बंद रखी है इस जगह क्योंकि ऑयल गर्म है और मुझे मसाले जलाने नहीं हैं, अच्छे से इसका फ्लेवर आना चाहिए, इसलिए मैंने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि कढ़ाई जो है वो भी हैवी है मेरी थोड़ी। और थोड़ा सा इसमें हमने पानी भी ऐड कर दिया ताकि जले ना। और गैस को हमने ऑन करके सिम कर लिया है। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है सब्जी में काफ़ी समय तक तो, क्योंकि ये बहुत मद्दी मद्दी आंच पे ही पकनी है। अब ये देखिए सब्जी में जो हमको आलू लेना है ना, वो ये देखिए छोटे छोटे जो इस आलू पे स्पॉट से आ रहे हैं ना, सिकुड़न सी आ रही है, इस आलू को बोलते हैं चिप्स ऑन आलू। हलवाइयों की फेवरेट होता है ये आलू। आपको यही आलू लेना है और इसको छोटा छोटा कट कर लेना है इतने बड़े बड़े पीसेस में। तो ये सबसे पहला स्टेप है, आप, आपको आपको आलू ये लेना है। थोड़ी सी तोरई जो है वो मैंने इसमें कट करके डाल दी है क्योंकि मिक्स वेज है। और एक ये लिया है मैंने ढोलक शेप का जो आता है ये सब्जी परमल, आपके शहर में इसको क्या बोलते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना, यहाँ तो परवल बोलते हैं इसको। इसको भी डालेंगे हम इसमें कट करके।
और बैगन लिया है मैंने इसमें बड़ा, लगभग 400 ग्राम का ये बैगन था जिसको मैंने कट कर लिया है। बैगन इसमें ज़्यादा पड़ता है और बेस जो रहता है वो बैगन का रहता है सब्जी के अंदर, तो बैगन को भी आप इस तरीके से कट कर लीजिएगा। सारी सब्जियां कट करके रखिए। काशी फल लिया है थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग। बैगन को अगर कट करके रखें तो थोड़ा पानी में डुबो के रखें ताकि वो लाल ना हो। और ये लिया मैंने यहाँ पे कमल डंडी, कमल ककड़ी और कहीं कहीं से भसीड़ा भी बोलते हैं यहाँ यूपी में, I repeat भसीड़ा बोलते हैं इसको। और थोड़ी सी शिमला मिर्च, थोड़ी सी फूल गोभी, इनको मैंने सबको पहले कट करके रख रखा था। कुछ सब्जियों को मुझे दिखाना था साबित, इसीलिए मैंने जैसे परमल की सब्जी को दिखाया। थोड़ी सी गाजर, इसको भी छोटा छोटा कट कर लिया है। और थोड़ी सी मूली, इसको कट कर लिया है। अभी मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा इस वीडियो में नोट करने वाली, जो आपको नोट करनी चाहिए बनाते समय। थोड़ी सी बीन्स, इनको कट कर लिया है छोटा छोटा। सब्जी आप इसमें जितनी भी डालें वो मोस्टली छोटी छोटी कट करके ही डालें। और ये लिया मैंने सिंघाड़ा, ये देखिए दिल शेप का सिंघाड़ा, तो इसको काट के इसको भी डाल देना है क्योंकि सब्जी में इसका भी फ्लेवर आता है ना। और ये लिए थोड़ी सी लौकी। सब्जी इसमें जो आपके पास अवेलेबल हो आप वो ऐड कीजिए, लेकिन आलू है, बेसन है, कुछ सब्जियां ऐसी हैं जो इसका बेस होती हैं, जो होनी ही चाहिए। मटर, भिंडी छोटी छोटी कट की हुई और थोड़ा सा आंवला, इससे भी बड़ा प्यारा फ्लेवर आता है सब्जी में, खट्टा खट्टा, तो इसलिए आंवला भी ऐड करना ना भूलें। एक आंवला बहुत है। ये सब्जी एक्चुअल में क्या है, बनती तो ज़्यादा है जो मैं बना रहा हूँ, लेकिन ये इतनी टेस्टी बनेगी कि तीन चार लोग ही इसको फिनिश कर लेंगे, इसीलिए। और थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक इसमें ऐड करेंगे। नमक मैंने यहाँ जो ऐड किया है ना, अब मुझे इसमें ना थोड़ा सा पानी ऐड करना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा, ये जो नमक है और जो पानी है इसका जो ब्लेंड है वो अच्छे से हो जाएगा सब्जी के साथ। और चूँकि हमें सब्जी को पकाना है, पहले ही हमने इसमें एक नमक डाल दिया, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के क्या करेंगे, इस नमक के साथ ब्लेंड कर देंगे। आप चाहें तो एक कप में पानी लेके उसमें नमक डाल के भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो थोड़ा सा पानी तो मैंने डाल दिया, लेकिन मैं आधा कप करीब और डालूंगा, बस इतना सा। गैस सिम है, इस बात का ध्यान रखना, गैस को मीडियम या फुल करना ही नहीं है सब्जी में, लास्ट तक नहीं करना, क्योंकि जब ये हल्की हल्की आंच पे पकेगी ना सब्जी और इसका जो फ्लेवर निकल के आएगा सब्जी का, वही तो bhandare ki sabji होती है। आप लोगों ने कभी बनवाई हो ना घर पे तो आपको ध्यान होगा कि हलवाई ने बहुत मद्दी मद्दी आंच पे ही सब्जी को पकाया है। अब हम डालेंगे इसमें टमाटर और इसको ढक के रख देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। गैस सिम रखेंगे, ढक के रख चुके हैं हम, और पाँच मिनट बाद चेक करेंगे कि कौन-कौन सी सब्जी हो चुकी है। अब होने में क्या है, इसमें आलू जो है वो हो चुका होगा आधा। कुछ सब्जियां हैं जैसे कमल ककड़ी है वो अभी नहीं हुई होगी, वो बहुत टाइट होती है सब्जी और वो लगभग पंद्रह से बीस मिनट में पक पाती है।
लेकिन आलू जो है वो हो चुका होगा। अब मैं क्या करूँगा, इसमें जो मूली के पत्ते थे, मूली तो मैं पहले डाल चुका था, लेकिन जो मूली के पत्ते हैं वो मैं इसमें अब ऐड करूँगा और थोड़े से पालक के पत्ते। देखो ये भी इसका दूसरा सीक्रेट है, जो टाइट सब्जियाँ हैं उनको हमको पहले पका लेना है, उसके बाद जो पत्ते वाली सब्जियाँ हैं जैसे मूली के पत्ते, पालक के पत्ते, इन्हें कट करके बाद में ऐड करना है, यानी कि पाँच मिनट बाद, ताकि इनका जो फ्लेवर है ना, हमें इन्हें घोटना नहीं है, इनका भी एक फ्लेवर आता है ना सब्जी में, ग्रीन ग्रीन। अब हम इसमें डालेंगे काला नमक, पहले डाला था सब्जी में हमने सफ़ेद नमक, और अब हम इसमें डालेंगे काला नमक और थोड़ी सी किशमिश भी डालेंगे, क्योंकि किशमिश जब ये सब्जी में बनेंगी थोड़ी सी फूल जाएंगी तो वही अंगूर वाला फील आएगा इसमें, इसीलिए। और ये वो सब्जियां हैं जो ईजीली आपके घर के पास भी किसी सब्जी वाले की दुकान पे अवेलेबल हो जाएंगी। आप सारी मिक्स करके बनाएं, एक दो सब्जी जो आपके टेस्ट की हो और मैंने इसमें ऐड ना करी हो तो आप भी ऐड कर सकते हैं वहाँ पर। तो आपको ये दूसरा सीक्रेट पता चल गया कि बड़ी सब्जी जो टाइट होती है उनको पहले पका लेना है पाँच मिनट, उसके बाद पत्ते वाली सब्जियों को ऐड करना है, पहले वाले राउंड में ही ऐड नहीं करना है। पाँच मिनट इसको भी पकाएंगे। अब ये पत्तियाँ जो हैं ये भी अपना रस छोड़ेंगी सब्जी के अंदर। ये देखिए पानी मैंने डाला था जितना, उसमें ये पत्तियाँ पड़ी और ये जो पानी है इसका सब्जी का वो बढ़ गया। अब गैस का फ्लेम हमारा सिम ही है जैसे मैंने पहले बताया। अब हम इसको चलाएंगे अच्छे से और चेक करेंगे कि कौन-कौन सी सब्जियां हो चुकी हैं। अब चूँकि आलू जो है ये तो देखो हो चुका है, मैं तो गर्म हाथों से टच कर रहा हूँ, आप प्लीज़ ऐसे टच ना करें, ठीक है। और चेक कर लें, कलछली की सहायता से दबा के देख लें कि वो आलू हो गया है या नहीं। थोड़ा सा चला लें ताकि मसाला ऊपर नीचे हो जाए, वो नमक वगैरह। और थोड़ी सी दालचीनी का पाउडर डाल के हल्का सा चला के इसको ढक के रख दें। अब दालचीनी का पाउडर मैंने अलग से भी डाला है इसमें, वो इसलिए डाला है ताकि इसमें एक अरोमेटिक फ्लेवर आ जाए। और एक चम्मच बड़ा हमें इसमें डालना है धनिए का पाउडर और एक चम्मच डालना है लगभग हमको गरम मसाला। ये गरम मसाला जो है ना, ये इसका स्पेशल मसाला है और इसका जो सीक्रेट है मसाले का वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इसके Ingredients की इसमें क्या-क्या चीज़ मैंने ऐड करी है। और थोड़ी सी खटाई, मेन इसका गरम मसाला ये है, मैं रिपीट कर रहा हूँ इस बात को। और हलवाई इसे स्पेशल अलग से पीसते हैं और आप यूट्यूब पे देखोगे ना तो उसमें वो नॉर्मल गरम मसाला डालते हैं, तो घर में जो सब्जी बनती है ना वो नॉर्मल सब्जी बनती है और इस गरम मसाले से आपकी सब्जी भंडारे ऐसी बनेगी। तो इसका जो सीक्रेट है गरम मसाले का उसे मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप देख लीजिए, चेक कर लीजिए कि कितनी क्वांटिटी में ये गरम मसाला पड़ेगा और कैसे बनेगा। अब सब्जी को पाँच मिनट हो चुके हैं पकते पकते, गैस सिम है, पानी छोड़ रही है सब्जी। तो मैंने इसमें थोड़ी सी मेथी का पाउडर भी लगा दिया, सूखी मेथी का, जिसे कसूरी मेथी बोलते हैं। अगर ताज़ा मेथी अवेलेबल हो तो आप उसे भी ऐड कर सकते हैं उसी समय जिस समय हमने पालक ऐड किया था। थोड़ा सा चलाते रहेंगे क्योंकि सब्जी जो है ना अभी उस कंसिस्टेंसी पे नहीं आई है जो भंडारे वाली होती है। अभी सब्जी इसमें खड़ी खड़ी दिख रही है तो हमें इसे मैश करना है। और ये ध्यान रखना, सब्जी जैसे हम ढक रहे हैं इसको तो ये पानी छोड़ रही है, तो इसका मतलब ये है कि अभी सब्जी को पकाने की ज़रूरत है और पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर सब्जी सूखी सूखी लगे तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, एक चौथाई कप या आधा कप, ठीक है। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना वरना और ज़्यादा पकाना पड़ेगा इसको।
अब हम ढक के रख दे रहे हैं इसको, थोड़ा चला लिया है, लेकिन सब्जी अभी पूरी तरह से मैश नहीं हुई है, इसका मतलब बनी भी नहीं है। और मैंने आपको बोला था ना ये हल्की हल्की आंच पे पकेगी, तो हर तीन चार मिनट बाद आप इसको हटा हटा के चेक करते रहिए कि सब्जी बनी है नहीं बनी है। अब ये देखो, मुझे लग रहा है कि हाँ सब्जी जो है वो थोड़ी बहुत बननी शुरू हो गई है, लेकिन वही है जो बड़ी सब्जियाँ हैं वो भी इसमें मैश नहीं हो रही हैं पूरी तरह से। जैसे कमल ककड़ी की जो वो है, जिसे मैंने बसीड़ा बोला था, ये चीज़ ये पक जाए तो समझ लो सब्जी आपकी पूरी बन चुकी है। अब इसको चेक करने का तरीका क्या है, इसको निकाल के हल्का सा दबा के देखो, अगर ये सॉफ्ट हो जाता है, बहुत मुड़ जाता है, तो समझ लो ये सब्जी जो है आपकी रेडी हो चुकी है। तो मुझे लग रहा है अभी ये थोड़ी सी मुझे और चलानी है, थोड़ी सी और मैश करनी है, उसके बाद क्या है सब्जी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। तो मैं इसे दो मिनट के लिए और पका ले रहा हूँ, ठीक है ना, बस दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए और ढक के रख दे रहा हूँ, और उसके बाद मैं दोबारा चेक करूँगा कि ये सब्जी बनी या नहीं बनी। तो चलो दो मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाते हैं, सब्जी हमारी बन चुकी है, मुझे तो पता है, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये देखिए सब्जी अभी भी थोड़ा सा पानी छोड़ रही है क्योंकि गर्म है। जैसी ये थोड़ी ठंडी होगी ना, बेहतरीन कंसिस्टेंसी आएगी इसकी, ऐसा लगेगा जैसे किसी हलवाई नहीं बनाई है। बस अब बारी है इसको कंक्लूज़न देने की सब्जी को, तो अच्छे से कर लेते हैं मैश, सब्जी को कर लेते हैं रेडी। बस अब लास्ट जो इसमें सब्जी पड़नी है वो है हमारा प्यारा कीमती वाला धनिया, क्योंकि ये कभी सस्ता होता है तो कभी सबसे महंगा होता है। तो ये देखिए धनिया थोड़ा सा ऐड करेंगे सबसे लास्ट में टेस्ट के लिए, छोटा-छोटा कट करके थोड़ा सा चला लेंगे सब्जी को। उम्मीद करता हूँ ये bhandare ki sabji आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, Share करें और चाहे तो स्पेशल थैंक्स भी आप मुझे दे सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों से विदा चाहता हूँ। बाय।